ठीक है। और नहीं आता है तो मैं साथ के साथ बता भी दूंगा यार, ठीक है। चलिए लिखिए, हेडिंग डालिए कंपाउंड इंटरेस्ट। कुछ लोग सोच रहे हैं सर कंपाउंड से पहले तो सिंपल सिखाया जाता है, आप ये क्या कर रहे हो, ये नहीं, वो स्कूल थोड़ी है यार ये, है ना। स्कूल में डराते थे कि सिंपल आता है तो ही कंपाउंड, कोई लेना देना नहीं है, दोनों अलग लेवल की गेम है, ठीक है। सुनना यार क्या करते हैं, पहले ध्यान देते जाना कहानी क्या हो रही है। मान लो a friend of mine borrowed one thousand rupee from me, मेरे दोस्त ने एक हजार रुपये उधार लिए, बोला यार ठीक है पैसा चाहिए मुझे, मैंने दे दिया, पर मैंने कहा इतनी प्यारी दोस्ती नहीं है मेरी, मैंने कहा दस परसेंट ब्याज लूंगा मैं आपसे, ठीक है। तो वन थाउजेंड पे टेन परसेंट मैं उससे एक साल बाद ब्याज लूंगा, तो एक हजार का दस प्रतिशत कितना हो गया, सौ रुपए। तो कितना उसको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, सौ। इंटरेस्ट सौ पे करना पड़ेगा, पर एक साल बाद टोटल अमाउंट जो मुझे पे करेगा that will be eleven hundred. तो मैं एक साल बाद उसके पास गया, मैंने कहा ओके मेरा अमाउंट पे करो eleven hundred. So he was still short of money. So क्या बोलता है, कह रहे कि मेरे पास पैसा नहीं है, मुझे तुम्हारा पैसा एक साल और चाहिए। अब मेरा पैसा जो एक साल उसके पास और है वो कौन सा है, हजार है या ग्यारह सौ है? ग्यारह सौ है, क्योंकि कोज वो हंड्रेड रुपी भी मेरा ही है, वो मैंने अर्न किया है उस पर एक साल में। तो अब जो उस, मेरा पैसा उसके पास है वो कितना है, ग्यारह सौ रुपए। सो जो नेक्स्ट ईयर जो मैं उससे इंटरेस्ट लूंगा वो किस पे लूंगा, ग्यारह सौ पे। तो ग्यारह सौ का दस परसेंट फिर से कितना हो जाएगा मेरे दस, एक सौ दस। तो एक साल बाद ग्यारह सौ और एक सौ दस कितना हो जाएगा, फिर से बारह सौ दस। मैं फिर से गया उसके पास सेकेंड ईयर के एंड पे, again he had the same thing कि okay I don't have the money, I will take your money for the one year also. तो अब कौन सा पैसा है उसके पास, बारह सौ दस। नेक्स्ट ईयर फिर उस पर लगा कितना, टेन परसेंट, तो कितना वन ट्वेंटी वन। और तीसरे साल उसके पास कहीं से पैसे आ गए और उसने कितना पे कर दिया मुझे, तेरह सौ इकतीस रुपए पे कर दिए। अब बात सुनना यार, हुआ क्या है, अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूं कि तीन साल में टोटल इंटरेस्ट कितना, तो आप क्या बोलेंगे कि इंटरेस्ट क्या रहता है, प्रिंसिपल से जितना ऊपर तुमने कमाया है वो तुम्हारा क्या है, इंटरेस्ट है। कि तुमने कुछ पैसा उसको दिया, उसने कुछ मिला के जितना जो तुम्हारा इंटरेस्ट बन रहा था वो आपको पे किया, तो जो प्रिंसिपल और जो पे किया अमाउंट, उन दोनों के डिफरेंस को क्या बोलते हैं यार, इंटरेस्ट। और यहां सीआई की बात चल रही है तो हमने क्या वर्ड यूज कर दिया, कंपाउंड इंटरेस्ट कितना है आपका, तीन सौ इकतीस रुपए, ठीक है। अब ध्यान से देखना यार, ये वैसी बात नहीं है कि, कि किसी एक नंबर को मैं बार बार चेंज कर रहा हूं। परसेंटेज जिसने किया होगा उसको ध्यान होगा, इसको हम क्या बोलते हैं, सक्सेसिव इंक्रीज। यस और नो? सक्सेसिव इंक्रीज क्या रहता है जो परसेंटेज में नहीं थे, एक बार सुन लें। कह रहे किसी भी नंबर को अगर मैं इसको ये ना बोल के मैं ऐसे ही बोल देता कि हजार कोई नंबर था, पहले बार एक बार मैंने उसको दस परसेंट से इंक्रीज किया, फिर जो इंक्रीज होके नंबर बना उसको फिर चेंज किया, फिर इंक्रीज होके बना उसको चेंज किया, कंटिन्यू जो चेंज करते जाएं हम उसको क्या बोलते हैं, सक्सेसिव चेंज। इंक्रीज और डिक्रीज कुछ भी हो सकता है। कंपाउंड इंटरेस्ट में सिर्फ इंक्रीज की बात करें क्योंकि ब्याज तो बढ़ता ही है, कभी घटने की तो बात होती नहीं है। तो यहां पे सिर्फ किसकी बात होगी, सक्सेसिव इंक्रीज की बात होगी। तो आगे से आपसे कोई पूछे ना व्हाट इज कंपाउंड इंटरेस्ट, तो उसको दूसरी डेफिनेशन देना। अभी तक आप क्या बोलते होंगे, interest on interest is compound interest, ये जनरल सी ब्याज पे ब्याज होता है, तो बोला वो क्या बोलते हैं, आपका कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया। पर दूसरी डेफिनेशन क्या बोलती है, compound interest is nothing but it is is a successive increase on some amount, जो भी अमाउंट होगा, नंबर जो भी रहे, एट सम आर परसेंट, जो भी रेट रहेगा उसका, फॉर द टाइम, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, जितने साल भी रहे। कंपाउंड इंटरेस्ट कुछ नहीं होता है, क्या होता है, सक्सेसिव इंक्रीज है बस, नथिंग एल्स। अब बात आती है कि क्या क्वेश्चन आएंगे तो मैं ऐसे ऐसे ही करता रहूंगा क्या? ये तो मैंने नंबर भी बहुत प्यारा सा लिया, ये रेट भी बहुत प्यारा सा लिया, तो कैलकुलेशन में ज्यादा टाइम नहीं लगा मुझे। यहां भी नंबर टेढ़ा मेढ़ा दिखेगा जीवन में, ये परसेंटेज में कुछ अजीब सी दिखेगी, तो इस तरह से तो कैलकुलेशन क्या हो जाती है, लेंदी हो जाती है। तो समझने की बात थी कि हाँ कि कंपाउंड इंटरेस्ट काम ऐसे करता है, ठीक है। अब बात करते हैं यार, आगे देखते जाना हुआ क्या। एक सवाल के साथ डिस्कस करते हैं कि ये फॉर्मूला भी रहता है इसका, कभी जीवन में यूज करना नहीं है। अमाउंट किसके बराबर रहता है, principal into one plus R upon hundred to the power N. N रहता है यार, ये टाइम नहीं होता, पहली बात तो एन होता है, टाइम नहीं होता है। एन टाइम होता है सिर्फ एक केस में जब आपका इंटरेस्ट क्या हो, पर एनम कंपाउंडेड हो रहा हो, मतलब हर साल के बाद लग रहा हो। एन को एक्चुअली में ये क्या बोलता है, number of terms. Number of terms का मतलब कितनी बार ब्याज लगा। जैसे ही हम N will be equal to T only in one case, कब, जब इंटरेस्ट क्या हो, कंपाउंडेड एनुअली हो। जैसे ही आगे जाके थोड़े कल परसों की क्लास में हम बढ़ेंगे आगे, एक वर्ड यूज करेंगे हम, हाफ ईयरली, क्वार्टरली, तो वहां पे एन और टी इक्वल नहीं होते यार। बात समझ रहे, N is equal to T सिर्फ एक केस में जब आपका कंपाउंडेड एनुअली हो, मतलब साल के एंड में ही ब्याज लगता हो, ठीक है। इसका आगे डिस्कस करेंगे क्या है सारी कहानी, बस देख लो इसकी शक्ल ऐसी रहती है, इसका काम कुछ भी नहीं है यार, ठीक है। देखो इधर एक क्वेश्चन लेता हूं यार, मैंने कहा मान लिया प्रिंसिपल कितना है जी, फाइव थाउजेंड रुपी, रेट है आपका ट्वेंटी परसेंट और टाइम है आपका थ्री ईयर, और वो आपसे कंपाउंड इंटरेस्ट पूछे। तो एक तो यही कहानी ऐसे ऐसे जो अभी हमने डिस्कस किया, फाइव थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट निकालो उसमें ऐड करो, फिर ट्वेंटी परसेंट निकालो ऐड करो, टाइम कितना दिया है तीन साल, तो तीन बार उसको निकालेंगे और फाइनल जितनी वैल्यू आएगी फाइव थाउजेंड और जो फाइनल वाली वैल्यू उनका डिफरेंस ले लेंगे, आपको कंपाउंड इंटरेस्ट मिल जाएगा। नहीं करना है उससे तो, है ना, करना नहीं है उससे। तो क्या करना है मेरे दोस्त, सुनते जाना सभी, ध्यान देना, अभी आगे आएंगी चीजें, अभी तो ये बेसिक से सवाल है, मैंने नंबर इजी लिए हैं। ट्वेंटी परसेंट सबसे पहली बात मैंने बोला था आपको आइडिया होना चाहिए, नहीं है तो भी बता देता हूं। किसी भी परसेंटेज को, दुनिया की किसी परसेंटेज को रेशियो में कन्वर्ट करना है तो किससे डिवाइड करते हैं, हंड्रेड से डिवाइड करते हैं। तो इसको लिख देंगे ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड।
और आपस में काटेंगे तो कितना आ जाएगा? वन बाय फाइव। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? कोई भी हो, आगे अलग अलग परसेंटेज आएगी, मैं करके दिखाऊंगा आपको। और कह रहा है जो भी आपका ये परसेंटेज को रेशियो में कन्वर्ट करने के बाद नंबर बना, इसका जो डिनोमिनेटर होगा ये क्या देगा आपको? प्रिंसिपल। किसके बारे में बात करेगा? प्रिंसिपल। न्यूमरेटर किसके बारे में बात करेगा? इंटरेस्ट के बारे में। क्यों? सुन लो, ये 20% ब्याज लग रहा है, किस पे लगता है ब्याज? प्रिंसिपल पे। और मैंने आपको परसेंटेज के टाइम डिस्कस किया है बहुत तरीके से कि परसेंटेज का जो डिनोमिनेटर पार्ट रहता है वो हमेशा किसके कंपैरिजन में होता है, जिसके, किसका परसेंटेज है ये, उसके बारे में बात करते हैं। तो किसके बारे में बात करेगा? प्रिंसिपल के बारे में। तो आपने बोला पांच रुपए प्रिंसिपल, एक रुपए ब्याज, तो अमाउंट कितना हो गया? प्रिंसिपल और अमाउंट की बात करूं तो इस रेशियो के अकॉर्डिंग कितना हो गया? फाइव से सिक्स। एक साल का ब्याज एक रुपए, पांच रुपए था प्रिंसिपल, एक रुपए इंटरेस्ट लगा, कितना हो गया? छह रुपए। अगर सिर्फ वन ईयर की बात हो तो यहीं पे खत्म हो जाती है, पर कितने साल की बात है? थ्री ईयर। अगर आपका टाइम टू ईयर हो, थ्री ईयर हो, फोर ईयर हो, तो क्या करना है? अगर टू ईयर है तो क्या करते हैं? दोनों का स्क्वायर, इन दोनों का, प्रिंसिपल का भी स्क्वायर और अमाउंट का भी स्क्वायर। थ्री ईयर की बात करते हैं तो क्या करना है? दोनों का क्यूब। फोर ईयर की बात करते हैं तो दोनों की पावर फोर। थ्री ईयर से ज्यादा इससे करते नहीं है, क्योंकि जैसे ही नंबर बड़ा होगा तो पावर फोर बहुत बड़ी निकल आती है, कैलकुलेशन हेक्टिक हो जाती है फोर ईयर की, इससे भी तो करते नहीं है। ठीक है, करना तो इससे भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आगे आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे आप, अभी तो समझ रहे हैं चीजें हो क्या रहा है। ठीक है, तो आपने बोला एक साल का पांच से छह, हमारे पास कितने ईयर की बात चल रही है? थ्री ईयर की। सो थ्री ईयर के लिए इसका क्यूब करना है तो फाइव का क्यूब कितना हो जाएगा? वन ट्वेंटी फाइव। सिक्स का क्यूब कितना हो जाएगा? दो सौ सोलह। ठीक है, आप बोले तीन साल के हिसाब से मेरा प्रिंसिपल कितना है? एक सौ पच्चीस और अमाउंट कितना बन गया? दो सौ सोलह। और प्रिंसिपल और अमाउंट का डिफरेंस तुम्हें क्या देता है? इंटरेस्ट। और यहां क्या चल रहा है? कंपाउंड इंटरेस्ट, तो क्या देगा? सीआई। सीआई। इसके अकॉर्डिंग मैं अपना कंपाउंड इंटरेस्ट देखूं तो मेरा कितना बनता है कंपाउंड इंटरेस्ट दोस्त? कितना, ये कितना पीछे है? सिक्स पीछे है, हाँ नाइनटी वन, यस नाइनटी वन बनेगा। Seventy five, ten, eighty five and six, ninety one, yes ninety one. अब सवाल पे आते हैं, हुआ क्या? तुम कह रहे हो तुम्हारा प्रिंसिपल कितना है? वन ट्वेंटी फाइव। प्रिंसिपल कितना बता रहे हो यार आप? वन ट्वेंटी फाइव बता रहे हो, पर दे कितना रखा है? फाइव थाउजेंड। तो कंपैरिजन पे आएंगे, आप बोले मेरा प्रिंसिपल वन ट्वेंटी फाइव है पर एक्चुअल में है कितना? फाइव थाउजेंड।
125 5000 के इक्वल है तो वन की वैल्यू कितना ही होगी? 5000 को किससे डिवाइड करेंगे? 125 से डिवाइड कर देंगे। काटो यहाँ पे कितना? 125 से 4 और 0 कितने पे जा रहा है? 40 पे। 125 फोर जा कितना होता है? 500 और एक जीरो एक्स्ट्रा। वन की वैल्यू कितने के इक्वल? 40 के इक्वल। तुम्हें निकालना है कंपाउंड इंटरेस्ट, उसकी वैल्यू कितनी दिखाई दे रही है तुम्हें? 91। One is 40, then 91 will be equal to 91 into 40। तो क्या चल रहा है? जीरो फोर वन जा फोर, थ्री सिक्स फोर जीरो, तीन हजार छह सौ चालीस रुपए आपका इंटरेस्ट आ गया यार। दोबारा सुन लो एक बार, नोट करने की जल्दी मत करो, दोबारा एक्सप्लेन करूं। डेटा क्या दिया तुम्हें? प्रिंसिपल दिया उसने, रेट दिया और टाइम दिया, और पूछा इतने साल के बाद मेरा कंपाउंड इंटरेस्ट बताओ। पहला स्टेप क्या है आपको? रेट को हमेशा रेशो में कन्वर्ट करना है, कुछ भी रेट हो। मैं sixteen two by three percent बोल देता तो कितना आ जाता? One by six, fourteen two by seven बोलता वन बाई सेवन, जो जो रहेगा उसके अकॉर्डिंग। फर्स्ट स्टेप है आपका, अगर रेट दिखाई दे रहा है तो उसको रेशो में कन्वर्ट। डिनोमिनेटर में जो नंबर होगा आपके फ्रैक्शन का, जो डिनोमिनेटर होगा वो हमेशा आपको क्या बताएगा? प्रिंसिपल, कि इतने रुपए मेरा प्रिंसिपल है। एज्यूम करते हैं हम इसको, असल में तो कुछ और था ना, है ना। तो मैंने बोला पांच रुपए मेरा क्या है? प्रिंसिपल। न्यूमरेटर जो होगा वो बताएगा आपको इंटरेस्ट किस साल का, एक साल का, हमेशा एक साल का इंटरेस्ट बताता है। तो तुम बोले अगर एक साल में पांच रुपए पे एक रुपए इंटरेस्ट लग गए तो अमाउंट कितना हो गया मेरा? छह रुपए। ये एक साल की बात करता है। अगर दो साल होता तो दोनों तरफ क्या करता? स्क्वायर। तीन साल है तो क्या करूंगा? क्यूब। अब कुछ को लग रहा, बोला सर क्यों कर दिया, क्यों कर दिया, रटने वाली बात नहीं है। फॉर्मूले को ही अलग अलग तरीके से चेंज कर देते हैं। अगर आप फॉर्मूला देख रहे होंगे तो यहाँ पे देखिए मैंने लिखा था वन प्लस, यहाँ पी मैं नहीं लिख रहा हूं, पी इंटू समथिंग था, one plus R upon hundred की पावर एन, और इसके अकॉर्डिंग एन कितना है? तीन साल। तो यहां पे क्या लगा देते आप? थ्री। Are कितना है आपका? ट्वेंटी। यहां पे क्या लिखते हैं? ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, ट्वेंटी से वन, ट्वेंटी से फाइव, अंदर कितना बन गया? एलसीएम लेंगे फाइव, तो सिक्स अपॉन फाइव, तो सिक्स का भी क्यूब हो रहा है, फाइव का भी, वही किया है हमने। चीजों को बोलने का तरीका बस बदल दिया, रटने वाली चीज नहीं है। बात समझ आ रही होगी सभी को, ठीक है। तो ये लिख दिया भाई हमने कि अगर बस अब इतना ध्यान दे लो कि पता भी लग गया क्यों किया आपको, बस अब इतना करना है, दो साल दिए तो स्क्वायर करना है, तीन साल दिया है तो क्यूब किया। फिर तुम बोलते हो प्रिंसिपल इतना है, पर है कितना असल में? फाइव थाउजेंड। कंपैरिजन करोगे, हमने एक नंबर बनाया अपने इसके अकॉर्डिंग, हमने बोला इतना है, पर एक्चुअल में कितना है? पांच हजार। एक सौ पच्चीस पांच हजार के बराबर, तो एक कितने के बराबर? वन ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर दिया। वन की वैल्यू इतनी, तुम्हें किसकी वैल्यू निकालनी थी? इंटरेस्ट की, उसकी वैल्यू कितनी है भाई? नाइंटी वन। तो नाइंटी वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Ninety one into forty, that is three six four zero. उम्मीद करता हूं क्लियर हो गया यार सभी को, जल्दी से नोट कर लो।
नोट थोड़ा सा जल्दी कर लिया करो, छोटी चीजें हैं ताकि हम ज्यादा से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन कर पाए। जितने क्वेश्चन करेंगे उतनी आपका थॉट डेवलप होगा यार, याद रखिए, है ना। बढ़े आगे, चलिए एक और लेते हैं ऐसा ही एग्जांपल। Your principal is rupee, हम्म, ले लीजिए, चलिए कितना, 10800, rate is 16, 2/3%, time is 2 year. आपसे पूछ लेते हैं, चलिए इंटरेस्ट ही पूछते हैं पहले, कंपाउंड इंटरेस्ट बताओ, ठीक है। तो कर लेंगे यार इसको। सबसे फर्स्ट स्टेप क्या है आपका, रेट को रेशियो में कन्वर्ट करना। 16 2/3 को कैसे लिखेंगे, 50/3, फिर नीचे कितना लगाएँगे, 100। एक बार आप ट्राई करो, 30 सेकेंड है आपके पास, फिर मैं करूँगा यार, ठीक है। जल्दी से ट्राई करो आप लोग। हाँ 3900, यस, एक सेकेंड, ये इतना है ना, बिल्कुल ठीक है यार, वेरी गुड। 3900 आंसर आ रहा है, बिल्कुल ठीक है यार। देखो यार इधर सवाल इतना लंबा था नहीं, सुनो। सबसे पहला स्टेप है परसेंटेज को रेशियो में कन्वर्जन। तो क्या करेंगे, सिक्सटीन थ्री जा forty eight plus two fifty by three. अभी तो इसको लिखा है ना, अभी कन्वर्जन किया नहीं है। कन्वर्जन करने के लिए नीचे क्या लगाते हैं, 100। 50 से 1 पे, ये 2 पे, ऊपर कितना 1, नीचे कितना आ गया 6। यहाँ पे है पहला स्टेप अपना जीवन का। आप बोले प्रिंसिपल मेरा कितना है 6 रुपए, अमाउंट कितना हो गया जी 7 रुपए। पहला स्टेप। टाइम कितना है 2 ईयर, तो दोनों का क्या करना है स्क्वायर। 6 का स्क्वायर किया कितना 36, 7 का स्क्वायर किया 49, ठीक है।
प्रिंसिपल आप बता रहे हो अब 36 अमाउंट कितना हो गया दो साल में, 49, तो इंटरेस्ट कितना है मेरा 13 रुपए। मुझे इस 13 की वैल्यू निकालनी है कहीं से, इंटरेस्ट निकालना है, मतलब इस 13 की वैल्यू मिल जाए। एक वैल्यू इनमें से तुम्हारे पास होगी, कंपैरिजन तभी हो पाएगा ना जब एक एज्यूम्ड वैल्यू रियल के फॉर्म में एग्जिस्ट करे। तुम कह रहे हो प्रिंसिपल कितना है 36, पर कितना दे रखा है 10800, means 36 is equal to 10800, 1 will be equal to, divide कर देंगे 36 कितने पे, 3 पे जाता है, 300 है ना, 36 थ्री जा 108, 1 इज 300 आपको निकालना है वैल्यू इंटरेस्ट, और वो कितना है 13, सो 13 विल बी 300 गुणा 13 कितना 3900, उनतालीस सौ यार। उम्मीद करता हूं क्लियर होगा सभी को, कोई दिक्कत वाली बात किसी को यार, क्लियर है ना यार, सीधी सिंपल बातें हैं, कोई रटने वाली बात नहीं है, समझ आ रही है चीजें। चलो बढ़े आगे, देखिए अगला सवाल। इस बार चीजें बदल देते हैं हल्की सी। मैंने बोला प्रिंसिपल आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है। रेट आपको दे दिया मैंने कितना, चलिए six two by three percent. Time आपके लिए है कितना जी, 2 ईयर, और आपका जो कंपाउंड इंटरेस्ट है वो दे दिया आपको 1240 रुपी। एक बार करके देखेंगे आप लोग, मतलब इस बार इंटरेस्ट दिया है, मतलब इस बार इंटरेस्ट को कंपेयर से स्टार्ट करना है और निकालना है प्रिंसिपल। परसेंटेज को रेशियो में कन्वर्ट किया है तो कितना है, पहला स्टेप तो ये कितना आ रहा है, वन बाई फिफ्टीन आ रहा है या नहीं, फर्स्ट स्टेप इज दिस। फिर आप बोलेंगे प्रिंसिपल 15 है, अमाउंट कितना हो गया 16, 15 और 1 16, वन बाई फिफ्टीन है, चेक करो तुम, 10,000, हाँ, इसके एक सेकेंड 4 और बिल्कुल ठीक है भाई, टेन नाइन नाइन, हाँ नाइन ठीक है, नाइन इज द आंसर।
परसेंटेज का कन्वर्जन देखो यार, क्योंकि ये तो पहला स्टेप है, इसके बिना तो जीवन व्यर्थ है। फिर सिक्स टू बाई थ्री को इधर जिसको नहीं आ रहा है देख लो यार जल्दी से, तभी सीखोगे। सिक्स थ्री जा eighteen plus two twenty by three, ये तो अभी कन्वर्जन नहीं किया, ये तो इसी को लिखा है, मिक्स फ्रैक्शन को फ्रैक्शन में लिखा है। अपॉन क्या कर देंगे हंड्रेड, ट्वेंटी से वन जा, ट्वेंटी से फाइव जा, ऊपर कितना है वन, नीचे फाइव थ्री फिफ्टीन, ठीक है। So you will say your principal is fifteen, amount is sixteen, interest add हो गया अमाउंट आपका। दो साल की बात है तो क्या कर दोगे, स्क्वायर पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। इंटरेस्ट कितना होगा, दोनों का डिफरेंस, दोनों का डिफरेंस कितना है थर्टी वन, यहां तक मुझे लगता कोई दिक्कत होनी चाहिए किसी को। आप कह रहे हो इंटरेस्ट कितना है थर्टी वन पर दे कितना रखा है। कभी जीवन में ये नहीं चलना है बोला सर हर बार इससे कंपेयर कर रहे थे, यार प्रिंसिपल था तो प्रिंसिपल से कंपेयर करूंगा, जो दिया हुआ है उसी तो चीजें कंपेयर होंगी। ऐसा तो नहीं करना है कभी भी कि पिछले में ऐसा किया। तो आप कह रहे हो प्रिंसिपल इंटरेस्ट थर्टी वन है पर दे कितना रखा है one two four zero, thirty one is one two four zero, one will be equal to divide कर दो तो कितना आ गया फोर्टी, वन इज फोर्टी। आपको किसकी वैल्यू निकालनी है प्रिंसिपल की, that is two twenty five, one is forty then two twenty five is, multiply करेंगे टू ट्वेंटी फाइव इंटू फोर्टी कितना आ जाएगा आपका नाइन थाउजेंड। क्लियर है यार सभी को, कोई दिक्कत यहां तक? मतलब इस तरीके ने एक बात हमें बता दी कि अगर तुम्हारे पास इन तीनों में से, इन्हीं को तो कंपेयर करते हैं ना, हम और कुछ करते हैं क्या? या तो तुम्हें प्रिंसिपल दे रखा होगा तो इससे कंपेयर कर देंगे, इंटरेस्ट दिया तो इससे कंपेयर कर दिया, और किसी क्वेश्चन में नेक्स्ट में वो ले लेते कि अमाउंट दिया तो अमाउंट से कंपेयर कर दिया, एक को कंपेयर कर दिया, फिर जो निकालना था वो निकाल लिया। यही स्टेप चल रहा है। मतलब अभी तक हमने ये सीखा कि प्रिंसिपल इंटरेस्ट अमाउंट में से कोई एक वैल्यू देगा और रेट और टाइम तो देगा ही देगा, उसके बिना तो यही नहीं बन पाएगा ना भाई। टाइम नहीं होगा तो स्क्वायर क्यूब कहां से करने वाले हो तुम, रेट नहीं होगा तो फ्रैक्शन ही कहां से बनाओगे। मतलब रेट और टाइम नेसेसिटी है और प्रिंसिपल अमाउंट या इंटरेस्ट में से कोई एक दे देगा, दूसरी चीज पूछ लेगा, ठीक है। और इसी लास्ट सवाल के साथ इस टाइप को एंड करके आगे बढ़ेंगे यार। देखना क्या कह रहा है, प्रिंसिपल निकालिए, चलिए आप रेट आपको दे दिया, कितना ले लें, ट्वेल्व वन बाई टू परसेंट, ठीक है। और टाइम दे दिया यार आपको थ्री ईयर। इस बार अमाउंट दिया है आपको, क्या दिया है भाई अमाउंट, और अमाउंट कितना दिया है चौदह हजार पाँच सौ अस्सी रुपए। आपको प्रिंसिपल बताना है या इंटरेस्ट बता दो तुम, प्रिंसिपल भी मत बताओ, ये लो। Find compound interest, find compound interest अगर ये ये दिया हो तो कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड आउट करना है आपको। You are given with the rate, rate के आगे मैं नहीं लिख रहा हूं, इसका मतलब ये क्या है, पर एनम। पर एनम का मतलब एक साल के ऊपर इतना ब्याज है। Per annum means on one year. जल्दी से बताओ यार कितना बताया, फोर थ्री फोर जीरो, बारह परसेंट है, छत्तीस और चार हजार बता रहे हो लगभग आप। नहीं यार इतना ज्यादा नहीं हो सकता अमाउंट, इतना बन ही नहीं पाएगा, गलत आंसर है फोर थ्री। एक सेकंड, कैसे है, तीन साल हो गया ना, बारह छत्तीस, छत्तीस और कितना भी जाओगे तो फिफ्टी परसेंट मैक्सिमम मान लूँ मैं। फोर थ्री फोर जीरो का फिफ्टी परसेंट इतना यार नहीं बन सकता। एक सेकंड मैंने नंबर चेक कर लूँ, ट्वेल्व वन बाई टू बोला है ना, वन बाई एट, तो नाइन, नाइन का क्यूब पाँच सौ बारह बीस, नहीं यार गलत है फोर थ्री फोर जीरो आपका। चलो बताते जाओ जो आंसर किया है। फ्रैक्शन क्या बना आपका, one by eight, twelve and one by two percent को रेशियो में कन्वर्ट करेंगे, that will be one by eight. अभी गलती समझ आ जाएगी आपको। प्रिंसिपल कितना है आठ रुपए, तो अमाउंट कितना है एक साल के लिए। टाइम कितना दिख रहा है तुम्हें, तो क्यूब करना है यार। एट का क्यूब कितना, पांच सौ बार। अच्छा सॉरी सॉरी ठीक है यार, इंटरेस्ट बोल रहे थे ना आप लोग, मैं बार बार माइंड में प्रिंसिपल निकाल रहा था इसलिए। ठीक है बिल्कुल सही है। फिर नाइन का क्यूब कितना हो जाएगा आपका यार, seven twenty, four three four zero ठीक है आपका, है ना। मेरे दिमाग में बार बार प्रिंसिपल चल रहा था, आई वाज लाइक कि इतना कैसे पॉसिबल है कम होना। ठीक है, तो आपका इंटरेस्ट कितना आएगा, डिफरेंस कितना आ रहा है भाई, टू वन सेवन। ठीक है, इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है इंटरेस्ट की, है ना।
ये आपको गिवन है, तुम कह रहे हो अमाउंट 729 है, पर है कितना? 14580। तो 729 is equal to 14580। 1 will be equal to, divide करता है कितने पे? 20 पे। 729 का डबल कितना? 1458। 1 इज दिस मच, आपको वैल्यू बतानी है इंटरेस्ट की, and that is 217। So 217 is 217 into 20 0, ये 34 और 4 बिल्कुल 4340 सी आई। प्रिंसिपल पूछ लेते तो किसकी वैल्यू निकाल देते? 512 की, ठीक है। प्रिंसिपल पूछता तो किसकी वैल्यू निकाल देते? 512 की, तो कितना आ जाता? 10,240। यस, कितना आ जाता? 10,240। क्लियर है यार सभी को? इस टाइप से आगे बढ़ सकते हैं हम, कर लेंगे अब तो ऐसे ही सवाल। हाँ हाँ हाँ, निकाला तो है, सीआई तो निकाला है बच्चे, और ये क्या निकाला है इसको, मतलब पहुँच नहीं पा रहे। अमाउंट को तो कंपेयर किया है बच्चे, है ना? निकाला तो ये है ना, निकालना और कंपेयर करना अलग चीज है। फाइंड आउट करना है, क्वेश्चन मार्क है कि सीआई तो निकालना है। ओके, क्यों कर दोगे? मैंने एक बात सुनो, जीवन में आप दो सेम चीजों को कंपेयर करेंगे ना, कभी ऐसे जीवन में हमने बोला है कि इस घोड़े से तो आदमी सुंदर है, कभी ऐसी कोई बात करता है क्या? टेबल का कंपैरिजन टेबल से, चेयर का चेयर से, इंसान का इंसान से। अमाउंट का कंपैरिजन अमाउंट से ही होगा। तुम इसका कंपैरिजन इससे क्यों कर दोगे? तुम कह रहे हो अमाउंट इतना है और तुम्हें अमाउंट ये दे रखा है, तो इन दोनों का ही तो कंपेयर करो। तुम बोल रहे हो 729 है अमाउंट, पर है कितना? इतना। 729 इतने के बराबर, तो एक कितने के बराबर? 14,580 को 729 से हमने डिवाइड किया, डिवाइड करने पे वैल्यू कितनी आती है? 20। एक की वैल्यू 20, तुम्हें चाहिए था इंटरेस्ट कितना, तुम क्या बता रहे हो कि 217, हमें 217 की वैल्यू निकालनी थी कि एक होने का मतलब 20 के बराबर है, तो 217 होने का मतलब कितने के बराबर? 20 गुना 217 किया तो कितना आ गया? 4300। क्लियर है बच्चे? कंफर्म है ना सभी को ना यार? बहुत सिंपल बात। चलिए अब आगे लेके चलते हैं इस कहानी को थोड़ा सा, अब सुनते जाना। हम बात करेंगे ट्री मेथड की। इन्हीं चीजों को, जिन चीजों को अभी हमने निकाला उसको किससे निकालने की कोशिश करेंगे? ट्री से निकालने की कोशिश करेंगे। कुछ सवालों में जरूरत पड़ती है जब वो तमीज वाले सवाल है, अभी जो करेंगे वो तो कर भी तो रहे ना, पर जब तमीज वाले सवाल आगे देगा तब हमें ट्री मेथड की जरूरत पड़ती है। ठीक है, तो पता होना चाहिए, समझ लें, आसान सी कहानी है। इन्हीं सवालों को मैं नंबर बदल दूँगा, चीजें वही निकाल रहे होंगे हम। मैंने लिखा, मान लीजिए प्रिंसिपल कितना है जी आपका 20,000 रुपी, रेट हम ले लेते हैं जी, चलिए कितना लें, फाइव परसेंट ले लेते हैं। टाइम ले लिया आपका, पहले टू ईयर निकाल लेंगे फिर थ्री ईयर निकालेंगे, ठीक है, और आपका मन होगा तो फोर ईयर के भी बना लेंगे, ठीक है। हमें चाहिए कंपाउंड इंटरेस्ट, या मैं क्या बोल दूँगा, अभी तक जो हमने सीखा, अभी तक दूसरा तरीका भी है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ इसी से, दूसरा तरीका है, बताऊँगा आगे जस्ट इसके बाद, पर अभी तक की हम डिस्कशन में बोलें तो जो तरीका हमने पीछे यूज किया उससे आप सीआई और एसआई का डिफरेंस नहीं बता सकते अभी तक। बात समझ रहे हैं? ट्री मेथड तुम्हें वो भी आजादी देता है कि मैं पूछ लूँ find CI minus SI for two year या थ्री ईयर या फोर ईयर जो भी हो, तो ट्री मेथड वो भी आजादी देता है। आगे बताऊँगा, इसकी भी जरूरत नहीं पड़ेगी सीआई एसआई के डिफरेंस के लिए, अभी के लिए समझ लो, क्योंकि दूसरा मैंने तरीका बताया नहीं है, तो अभी तुम्हारे सामने कौन सा तरीका है, यही है। तो इस बहाने ट्री डिस्कस करना चाह रहा हूँ मैं तुम्हारे साथ, सुनना होता क्या है। क्या कह रहा है, कह रहा है प्रिंसिपल कितना है आपका, बीस हजार, जो रेट लग रहा है वो कितना है, फाइव परसेंट, और फाइव परसेंट को रेशियो में कन्वर्ट करूँ तो कितना हो जाएगा, वन बाई ट्वेंटी। एक ही मीनिंग होता है, मैं फाइव परसेंट अप्लाई कर दूँ किसी पे या वन बाई ट्वेंटी अप्लाई कर दूँ, दोनों एक ही चीज होती है, ठीक है। तो जो फर्स्ट ईयर जो मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, इसका one upon twenty, twenty thousand का वन बाई ट्वेंटी, और कितना मिला इंटरेस्ट मुझे, वन थाउजेंड रुपी। कितना इंटरेस्ट मिला जी, वन थाउजेंड। आपने बोला पहले साल का इंटरेस्ट हो गया वन थाउजेंड, पहले साल की कहानी खत्म हो गया। अब नेक्स्ट ईयर जब बढ़ेंगे ना तो क्या करना है, आप बोलते हैं ना, अब उस चीज को पकड़ते हैं कि इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट कहाँ दिखाई देता है हमें, यहाँ दिखाई देता है बिल्कुल तरीके से। क्या नेक्स्ट ईयर जो इंटरेस्ट लगेगा आप क्या बोलोगे, बोला प्रिंसिपल पे तो लगना ही लगना है, वो तो होता ही होता है, और जो इंटरेस्ट उसने तुम्हें वापस नहीं दिया जो कि उसके पास है, कितने रुपए, हजार रुपए, इस पे भी लगना चाहिए। तो जो अगले साल इंटरेस्ट लगेगा वो किस पे लगेगा, इन दोनों पे, दोनों पे लगेगा, इन दोनों पे, है ना। तो कैसे लगाएँगे, बोला इस पे लगाओ, सबसे पहले इस पे लगाया कितना, वन अपॉन ट्वेंटी, क्योंकि रेट जो है मेरा वही लगेगा। सो इस पे वन अपॉन ट्वेंटी लगा तो कितना आ गया, वन थाउजेंड। और इस पे वन अपॉन ट्वेंटी लगेगा, इसका वन बाई ट्वेंटी कितना हो गया मेरे दोस्त, फिफ्टी। कितना हो गया, फिफ्टी। तो मैं दो साल की बात करूँ तो दो साल का मेरा आ गया। अभी तक मैं दो साल की बात कर रहा हूँ, बारी बारी से डिस्कस करेंगे तीनों। दो साल के ट्री की बात करूँ तो दो साल का ट्री बन गया। क्या कहता है, कह रहे जो फर्स्ट जो है ये देगा मुझे फर्स्ट ईयर का, ये क्या बताता है, फर्स्ट ईयर सीआई। ये अकेला क्या बताता है, सेकंड ईयर सीआई। और पूरा टोटल हो तो क्या बताता है, CI of two year. Yes और नो।
ये बताते हैं ईयर वाइज, और टोटल क्या बता रहे हैं मुझे, टू ईयर का। बात समझ आ गई? दोबारा समझ लो करना क्या है। सबसे पहले इंटरेस्ट लगे किस पे, जो सामने पैसा पड़ा है उसी पे तो लगेगा। कौन है? बीस हजार। तो पहले साल इस पे वन अपॉइंट ट्वेंटी लगा, कितना आ गया? वन थाउजेंड। अगले साल जो इंटरेस्ट लगेगा किस पे लगेगा, आप अपने दिमाग को ये बता दो, इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट हटा के ये बोलो कि जो जो मुझे अलग-अलग जगह पैसे पड़े दिखाई देंगे उन सब पैसों पे लगाना है मुझे। तो कौन-कौन पड़े दिखाई दिए अगले साल मूव किए, तो ये दो, तो एक बार इस पे लगा और फिर इस पे लगा, दो साल पूरे, डन। तो टोटल इंटरेस्ट अगर मैं बताऊं तो दो साल का टोटल इंटरेस्ट कितना, हजार हजार और कितना, दो हजार पचास सी आई। ये जो फर्स्ट रो रहती है ना आपकी, ये जो सबसे फर्स्ट रो है आपकी, जो डायरेक्ट प्रिंसिपल पे लगती है, ये किस पे लगी है, डायरेक्ट प्रिंसिपल पे, ये आपको बताती है सिंपल इंटरेस्ट। क्या बताएगी आपको? Simple interest. तो सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया, हजार और हजार, दो हजार रुपए। ठीक है जी। इस पूरे सीआई में से मैंने एसआई हटा दिया तो बचा हुआ क्या बताएगा, सीआई और एसआई का डिफरेंस। ये आपको बताता है CI minus SI, yes और नो। तो अगर मैं आपसे पूछता कि दो हजार रुपए पे स्टेटमेंट होगा, find the difference of CI and SI for two year at five percent per annum, तो आंसर कितना आ जाएगा, फिफ्टी। सीआई एसआई का डिफरेंस कितना आ गया, बीस हजार रुपए पे दो साल के लिए फाइव परसेंट के रेट पे कितना आ गया आपका, पचास रुपए। ठीक है, तो ये अभी तक के अकॉर्डिंग आप उस कैलकुलेशन से तो इस पे नहीं जा सकते थे डायरेक्टली। ठीक है, ट्री आपको ऑप्शन देता है, हर एक पॉइंट अलग-अलग पड़ा है उसमें, सामने दिखाई देगा ये क्या है ये क्या है, बिल्कुल क्लियर आइडिया देगा आपको। पर मैं अभी भी बता रहा हूं फिर से कि सी आई एस आई निकालने का सिर्फ ये एक तरीका नहीं है, एक और तरीका बताऊंगा जो इसके बिना भी कर देगा। अभी के लिए हम ट्री सीख रहे हैं कि ट्री बनाते कैसे हैं, वो उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। नोट कर लो जल्दी से यार, और ये नोट करना है ऐसे कि फर्स्ट वाला ये सिर्फ एस आई बताता है, पूरा का पूरा सी आई बताएगा आपको, और इसको छोड़ के जो बचेगा, यार पूरे सी आई में से मैंने एस आई हटा दिया, मतलब सी आई माइनस एस आई किया तो जो बचा वो क्या है, डिफरेंस। तो नीचे वाला क्या देगा आपको, सी आई और एस आई का डिफरेंस देगा। हाँ,
ये सेकंड ईयर ऑनवर्ड्स लगेगा या फर्स्ट ईयर ऑनवर्ड्स लगेगा?
फर्स्ट ईयर ऑनवर्ड लगे ना भाई। ब्याज पे ब्याज तुम कब लगाओगे, जब एक ब्याज आए तो सही, तभी तो ब्याज पे ब्याज लोगे। ब्याज ही नहीं होगा तो ब्याज पे ब्याज लोगे कहां से। तो पहले साल तो सिर्फ ये निकल के आया, ब्याज पे ब्याज तब लिया ना, बोला अब ब्याज भी पड़ा है एक, अगले साल तुम ब्याज पे ब्याज निकाल रहे हो तो सेकंड ईयर पे जाके लगे।
कर लिया यार सबने, बढ़े आगे। थ्री ईयर का ट्री बनाता हूं इसी नंबर के साथ ही, है ना। अभी तो हम सीख रहे हैं, बाद में अलग अलग सवाल के साथ देखेंगे। यही नंबर चल रहे हैं, एक बार अभी हम सिर्फ ट्री बनाना सीख रहे हैं यार। क्या है, कितना है, बीस हजार। बीस हजार पे पहले साल कितना लगा जी, वन अपॉन ट्वेंटी, तो ब्याज कितना निकल आया जी मेरा, एक हजार रुपए। अगले साल भी कितना लगेगा, वन बाय, नीचे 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 उसको अंदर डाल दो यार। अगले साल भी, मतलब मेरे देखते हुए मत करो, जब मैं इधर मुंह होना तब किया करो, ठीक, वेरी गुड। इस पे कितना लगा, one by twenty. Next year जो लगेगा इन दोनों पे, क्या बोला मैंने, सिंपल, तुम ये दिमाग में मत डालो ब्याज ब्याज, तुम ये बताओ मुझे ब्याज किस पे लगाना है, जो पैसा पड़ा दिखाई देगा। तो पहले साल कौन दिखाई दिया, यही दिखाई दे रहा है, इस पे लगा। अगले साल गया तो दो जगह पड़े दिखाई दिए, तो इन दोनों पे लगाऊंगा, तो इस पे लगाया वन बाई ट्वेंटी, तो कितना आ गया फिर से वन थाउजेंड। और इस वन थाउजेंड पे लगाया, वन थाउजेंड का वन अपॉन ट्वेंटी कितना आ गया, फिफ्टी। जो जिस ईयर का है उसके साथ रखो, ठीक है, इधर उधर मत पटक दो, क्योंकि आगे जाके काम आएगा। वो स्पेशली बोलेगा थर्ड ईयर और सेकंड ईयर के सीआई का डिफरेंस, तो तुम इधर उधर लिख दोगे तो पता ही नहीं लगेगा कौन सा किसका है। तो जो जिसका है उसके साथ ही पैटर्न। दो साल की बात हो, हम जा रहे हैं अब तीन साल पे, दो साल का सीआई कंप्लीट, तीसरे साल पे जाना है तो किस किस पे लगेगा, इन चारों पे। क्या बोला, एक ही वर्ड बोला कि जो पैसा पड़ा दिखाई दिया उन सब पे लगाना है। तो नेक्स्ट ईयर इस पे लगा वन बाई ट्वेंटी, तो कितना जी, वन थाउजेंड। और अब इन तीनों पे लगेगा, हाँ, तो इसका वन बाई ट्वेंटी कितना आ जाएगा, फिफ्टी। इसका वन बाई ट्वेंटी कितना आ जाएगा, और इसका वन बाई ट्वेंटी कितना आ जाएगा, फिफ्टी का वन बाई ट्वेंटी कितना, टू पॉइंट तीन साल का आ गया जी, तीन साल का आपका ट्री बन गया है, ठीक है। सेम वही बातें होंगी यहां भी, क्या क्या, ये पूरा का पूरा जो प्रिंसिपल के नीचे पड़ा रहता है वो क्या देता है तुम्हें, कंपाउंड इंटरेस्ट, यस और नो। प्रिंसिपल के नीचे जो पैसा पड़ा वो सारा क्या है, सीआई। तो टोटल करूं तो कितना, तीन हजार एक सौ पचास और दो पॉइंट पांच, तो कितना, three one five two point five rupee, yes और नो, ठीक है। फिर क्या बताया था, जो पहली रो आपकी, जो आपकी फर्स्ट रो है ये आपको क्या बताती है? एसआई। क्या बताती है जी? एसआई। कौन सी? जो डायरेक्ट प्रिंसिपल पे लगती है, ये बताती है एसआई। तो एसआई कितना आ गया आपका? थ्री थाउजेंड रुपी। ठीक है जी, एसआई तीन हजार रुपए। इस पूरे सीआई में से मैंने एसआई हटा दिया तो जो बचेगा वो क्या देगा? डिफरेंस। सीआई और एसआई का डिफरेंस। बचा कौन है जी? बचा है आपका ये, इधर पड़ा ये, और ये आपको क्या बताता है? सीआई माइनस एसआई, और वो कितना बचेगा यार? One fifty two point five rupee. ठीक है, और सुनना, ये फिर से क्या बताता है? सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट ईयर के बारे में। ये क्या बताएगा? टोटल सेकंड ईयर के बारे में टोटल, और ये टोटल क्या बताएगा? थर्ड ईयर के बारे में। अगर आपसे पूछ ले पेपर में सवाल ये रहे, find the CI of third year on twenty thousand rupee at five percent, तो आंसर क्या होगा? ये इतना, कितना आंसर हो जाएगा? One zero five two point five, एक हजार बावन पॉइंट पांच रुपए। तो स्पेसिफिक किसी ईयर का पूछेगा तब तुम्हें ये मदद कर देते हैं यार कि बिल्कुल, अब क्योंकि इससे पीछे जो हमने सीखा तुम स्पेशल ईयर का तो बता नहीं सकते। स्पेशल ईयर का बताना हो तो क्या चलोगे, या तो बीस हजार का पहले साल इतना लगा, फिर इतना हो गया, फिर सेकेंड ईयर से जो थर्ड ईयर में बने वो निकालते आप, उस तरीके से जाना पड़ता। या ट्री आपको हर एक पॉइंट दिखा देता है ये रहा कि सिर्फ थर्ड ईयर का पूछे तो आंसर कितना है one zero five two point five. Clear है यार यहां तक सभी? नोट कर लो तीसरे साल का भी। चार साल के आपको ट्री की जरूरत पड़ती नहीं है, पर हम चार साल का बना लेंगे तो तीन साल का बच्चा लगने लग जाएगा तुम्हें। ये तुम्हें लग रहा होगा कि सर इसमें तो टाइम लगता होगा बनाने में, यार मैं तो तुम्हें समझा रहा हूं ना, तेरह सेकंड लगती है मैक्सिमम एक ट्री बनाने में, मैक्सिमम। ठीक है, ये तो मैं तुम्हें समझा रहा हूं कि इधर से ये किया इसलिए, वरना ये तो सीधा सीधा रट दो चाहिए। बोला जो पहले साल लगा वो आएगा यहाँ पे, सेम वो रिपीट करता है और इसका जितना आता है वो यहाँ पे आता है तेरी, ठीक है, और ये फिर रिपीट करता है और इस जैसे दो यहाँ पे आ जाते हैं और एक इसका वन बाई ट्वेंटी, हमेशा यही चलेगा भाई, नंबर बदलते जाएंगे, ये पैटर्न थोड़ी बदल जाएगा। बात समझ रहे हैं, मुश्किल नहीं है ये। कर लिया सबने, बढ़े आगे। देखो यार इसी नंबर के साथ चार साल का समझ लेते हैं, अगर चार का समझ लिया तो समझ लो, तीन साल का तो बच्चा लगेगा, चार साल की जरूरत है नहीं, बस प्रैक्टिस के लिए तुम सीख जाओ यार। फिर से अगेन कितना है जी, बीस हजार।
बीस हजार का पहले साल वन बाई ट्वेंटी कितना, एक हजार। देखना तीन साल का तो जल्दी से बना देंगे। बोला ऐसा ही रिपीट करते हैं यहाँ पे, फिर इसका वन बाई ट्वेंटी आता है कितना, फिफ्टी, फिर ये रिपीट करते हैं, फिर फिफ्टी को दो बार रिपीट करते हैं, और फिर फिफ्टी का वन बाई ट्वेंटी कितना आ गया, टू पॉइंट फाइव। तीन साल का तो बन गया जी, इतना टाइम लगता है। बात करते हैं फोर्थ ईयर पे आते हैं। फोर्थ ईयर पे आएंगे तो किस पे लगेगा, इन सब पे। कितने हैं भाई ये, चार तीन सात और एक आठ, आठ जगह लग रहा होगा। तो सबसे पहले तो ये जो डायरेक्ट लगता है वो तो सेम ही रहेगा, एक हजार लग गया, ठीक है जी। फिर इन तीनों एक हजार पे जो लगेगा वो कितना कितना, पचास पचास पचास, यस और नो। इन तीनों पे लगा दिया जी पचास पचास और पचास। फिर इन तीनों पचास पे लगेगा, पचास पे लग के कितना बनता है, टू पॉइंट फाइव, तो तीन बार क्या आ गया, टू पॉइंट फाइव। और इस टू पॉइंट फाइव का वन बाई ट्वेंटी लगेगा, वो कितना होगा मेरे दोस्त, one by eight and that is zero point one two five. ये तुम्हारा चार साल का ट्री बन गया यार, खत्म। सेम वही बातें, क्या पूरा का पूरा क्या देगा तुम्हें, सी आई। फर्स्ट रो क्या देगी, एस आई। और फर्स्ट रो छुपने के बाद ये जो नीचे पड़ा है, ये जो नीचे पड़ा इधर, ये क्या दे रहा है तुम्हें, सी आई माइनस एस आई। ठीक है यार, अब दो तीन चीजें देखेंगे। सी आई माइनस एस आई के लिए इतना लंबा चौड़ा करने की जरूरत है नहीं, ठीक है, बताऊंगा सारी चीज, चिंता मत करिए। अभी के लिए आप ट्री बनाना सीख गए हैं, मैं चाहता हूं एक क्वेश्चन तुम्हें दूंगा, आप ट्री बनाएंगे उसका, है ना। ट्री बनाना सीखना जरूरी है कि आना चाहिए, ठीक है। जल्दी से नोट कर दो यार।
वो जो हम लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो हमें सिंपल इंटरेस्ट ही लगता है ना, कंपाउंड इंटरेस्ट तो नहीं लगता होगा।
बैंक में
जब होम लोन के लिए अप्लाई
होम लोन यार आइडिया नहीं मुझे, आई थिंक सीआई लगता है सब जगह यार, ऐसा ही नहीं होता है। और बैंक में ईएमआई सिस्टम रहता है, वो कुछ अलग ही रहता है। ईएमआई का कैलकुलेशन एक कैलकुलेटर आता है ईएमआई की, आगे हम बात करेंगे जब इस टॉपिक खत्म होगा तब हम बात करेंगे इंस्टॉलमेंट्स की, ठीक है। तो instalments is a different thing, वो प्रॉपर ईएमआई कैलकुलेटर होता है, उसकी बेसिस पे रहती है सारी चीज़ें, ठीक है। वहाँ पे ना वो सीआई बात कर रहा है। जनरली जो आपकी जो, अ, ईएमआई कैलकुलेशन रहती है वो कंपाउंड इंटरेस्ट के बेस पे रहती है, एसआई का कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं चलता है वहाँ, ठीक है।
और ये जो हम सीखते हैं ये और वो लाइफ थोड़ी सी प्रैक्टिकल लाइफ अलग होती है, तो मैं बेसिक चीज़ों की कहानी हो रही है यहाँ पे तो ठीक है। आगे जाके बहुत सारे उसमें फैक्टर लगा दिए जाते हैं चीज़ों की, फाइनल कैलकुलेशन तो बहुत अलग अलग चीज़ों के राउंड अबाउट फैक्टर लगा के आपको कैलकुलेशन, एक स्पेशल फॉर्मूला सा होता है उनके पास, ठीक है। और वो भी फॉर्मूला नहीं लगाते, उनके कंप्यूटर में फीड होता है ऑलरेडी, बस वो इतना डालते हैं, इतना टाइम डालते हैं, पटाख से उनके सामने बाहर आ जाता है, ठीक है। फॉर्मूला बताऊंगा, जो हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और जो वो एक्चुअल कर रहे हैं, हल्का सा डिफरेंस है उसमें, ठीक है। छोटा सा एक दो नंबर का आगे पीछे रखता है, बाकी चीजें सेम रहती है हल्का सा, ठीक है। चलिए यार बढ़े आगे, इससे आगे बढ़ना यार, सुनना क्या कहानी है। एक नंबर मैं दे रहा हूं, आप लोग ट्राई करेंगे। ट्री बनाना है आपको, मैं ट्री बनाना चाह रहा हूं, सीआई तो कोई निकाल देगा, कोई बड़ी बात नहीं है। मैं चाह रहा हूं कि आप ट्री बनाएं। आ, चलिए लिखिए, प्रिंसिपल आपको दे देते हैं कितना आसान नंबर ही देते हैं यार, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। और टाइम आपको दे देते हैं जी कितना, तीन साल का तो बनाओ यार, दो साल का तो बहुत इजी रहता है, तीन साल का ट्री बनाओ आप। रेट आपको इजी सा दे देता हूं मैं यार ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। पहली कैलकुलेशन है आपकी, ट्री बनाओ एक बार आप, ठीक है। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे थ्री ईयर के लिए ट्वेंटी परसेंट रेट पे ट्री बनाइए। डन। चलो मुझे नोटबुक देखनी है जिस जिसका हो गया। हम्म, गड़बड़ कर दी कैलकुलेशन में, ठीक है, मिस्टेक है लास्ट में, हम्म, यहाँ मिस्टेक है हल्की सी, एक चीज़ कर दी, ध्यान से चेक करो। ये एक सेकंड, इन दोनों पे लगेगा तो दो बार ये आना चाहिए, है ना, मतलब हुआ है, ये कितना है? ठीक है, इधर यार काम नहीं कर रही, इतनी दूर की आंखें मेरी। देखना यार, इधर देखो, कैलकुलेशन गलती कर दी कुछ लोगों को पता है फिर भी, है ना, और फिर भी इतने आसान नंबर दिए मैंने। देखो इधर फिर से देख लो जल्दी से, कितना टाइम लगता है यार, पच्चीस हजार कितना, twenty percent is one by twenty five thousand का वन बाय फाइव कितना, five thousand. Next year again five thousand, five thousand का वन बाय फाइव कितना, वन थाउजेंड। फिर से ये रिपीट करता है इससे निकल के फाइव थाउजेंड, अगली दो इन पे तो फाइव थाउजेंड का वन बाय फाइव कितना, थाउजेंड एंड थाउजेंड, और इस थाउजेंड का वन बाय फाइव कितना, टू हंड्रेड। खत्म। इतनी देर लगती है यार, कैलकुलेशन में मिस्टेक कर दी है कुछ लोगों ने, बात समझ पाई अपनी गलतियां क्या है? हाँ भाई, अरे अब क्लियर है या नहीं है यार? एक और कर दो जल्दी से, टाइम नहीं लगाना है। प्रिंसिपल ले लीजिए, चलिए कितना दें आपको, एक चलो एक एक सवाल लेता हूं मैं, बढ़िया सा सवाल, और ये सवाल तुमने किया तो समझ लो ट्री तुम्हें दुनिया में कोई नहीं हिला पाएगा, मतलब you will be rock solid thing, ठीक है। आसान स-, मतलब सवाल नहीं है, तुम ये कई बार पता है क्या, तो टीचर ऐसे बोलते तो बच्चे सोच रहे ओ पता नहीं क्या पत्थर मारने वाले हैं यार, नहीं आसान चीज़ है यार, कुछ भी नहीं। प्रिंसिपल आपको दे देते हैं, चलिए मैं नंबर एक सेकंड बना लेता हूँ। प्रिंसिपल ये है आपका, rate for first year is eleven one by nine percent, rate for second year is ten percent, rate for third year is, uh, fourteen two by seven percent. आपको तीन साल का सीआई और एसआई का डिफरेंस निकालना है। करो आप, मैं तो बताऊंगा, खुले मन से करो जो समझ आता है। हर साल रेट अलग-अलग लग रहा है अब।
देखेंगे यार, मैंने तो अभी कैलकुलेशन किया नहीं है, दिखा दो अपनी कैलकुलेशन। वन बाय नाइन, बिल्कुल ठीक है यार, वेरी गुड। दो सौ, तीन सौ, चार सौ, कितना बोला तुमने? चार सौ चालीस। सी आई एस आई का डिफरेंस, छोटी सी गलती कर दी, दोबारा चेक करो। चार सौ साठ भी गलत है, वो दिखा दो एक बार, ट्री दिखा दो। हम्म, हम्म, हम्म। ये कितना नंबर है?
दो सौ।
तो तुम्हारा ट्री परफेक्टली फाइन है, बस थोड़ी लास्ट ईयर में जाके मिस्टेक है थोड़ी सी।
वेरी गुड यार, बहुत बढ़िया। नहीं चलो देखो यार इधर सुनना इधर, मतलब अच्छा लगा कुछ लोग कर पाए कुछ नहीं भी कर पाए, किसी स्टेप पे तो हम बढ़ रहे हैं, नॉट बैड। इस सवाल को करने का मतलब थ्री, अब ट्री तो बचता नहीं है इस क्वेश्चन, क्योंकि आपको हर एक कोने का पता लग गया, ये सवाल बता देगा। इधर सुनना क्या कह रहा है, प्रिंसिपल कितना है वन टू सिक्स डबल जीरो, ठीक है, देखते जाना यार, कोई बात ना होने का मतलब ये नहीं है कि होगा नहीं, ना होने का मतलब हम सीख लेंगे, ठीक है। इधर देखना पहले साल कितना लग रहा है वन बाय नाइन, तो बारह हजार छह सौ पे पहले साल कितना लगेगा वन बाय नाइन, इसका वन बाय नाइन कितना, नाइन से वन, चार छत्तीस और जीरो, यस और नो। पहले साल ये रेट लग रहा है मेरा। सेकंड ईयर, सेकंड ईयर का रेट कितना है मेरा टेन परसेंट, मतलब क्या लगाना है वन बाय टेन, लगाना किस किस पे है, इन दो पे। अगले साल बढ़ते हैं तो जो पीछे पड़ा है उन पे, तो इसका one by ten is one two six zero और इसका वन बाय टेन is, yes, दो साल कंप्लीट हो गए, खत्म, टेन का काम भी खत्म। This is one by third year पे आ जाते हैं। थर्ड ईयर, थर्ड ईयर पे क्या लगेगा इन चारों पे, पर लगेगा कितना वन बाय सेवन, इसका one by seven, one by seven कितना एटीन सेवन जा तो कितना वन एट डबल जीरो, इस पे लग गया। अब इन तीनों पे बाकी है वन बाय सेवन, इसका वन बाय सेवन, सेवन से भाग दें कितना टू हंड्रेड, इसका वन बाय सेवन कितना एक सौ अस्सी, इसका वन बाय सेवन कितना, बताओ यार, मुश्किल चीज तो नहीं थी, बात समझ गए। इसको बनाने के बाद भाई तीनों साल अलग अलग, तुम्हें पता है कौन कौन, वहां तो फिर भी ये हो जाता ना सेम था तो रिपीट करने लग जाते थे हम। इसको बनाने का मतलब अब हमें सब कुछ पता है। आपसे पूछा गया था मैंने सीआई और एसआई का डिफरेंस कौन सा होता है भाई, पहली रो को छोड़ने के बाद जो बचे, इसको छुपा दिया पहली रो, बचा कौन, इसका टोटल, टोटल कितना हो गया दो सौ, दो सौ, चार सौ, पांच सौ चालीस। लोगों ने ट्री सही बना के भी ये आंसर नहीं दिया, मुझे दुख इस बात का था बस। हाँ भाई पांच सौ चालीस, भाई जो पहली रो बची उसके बाद नीचे वाले सबको ऐड करना है। एडिशन में गलती कर रहे थे क्या भाई हम? गलत बात है ना कि यहां तक पहुंच के भी अगर मैं आंसर ना दे पाऊं तो फिर वो मतलब धोखे वाली बात है, है? क्लियर है यार सभी को? मतलब अब ट्री बनाना आता है हमें, कंफर्म है हमें, ट्री में दिक्कत नहीं होनी चाहिए जीवन में, हो ही नहीं सकती यार। मतलब ये आता है तो अब हमें सब कुछ आता है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, ठीक है। किसी का चार साल का कुछ करने का मन है?
नहीं है? वह तुम हिम्मत ही नहीं दिखाते, मैं वैसे ही मना करने वाला था, तुम झूठ बोल दिया करो कई बार, ठीक है, मैं नहीं चैलेंज कर रहा हूं तुम्हें, ठीक है। चलो ये बातें होगी सारी, अब सुनते जाना, ध्यान देना। दो तीन नंबर है जो हमें याद रखने की, जो अभी तक अगर मैं सिर्फ डिस्कशन करूं मैं, कि अगर मैं सिर्फ आपसे बात कर रहा हूं कि सी आई एस आई का डिफरेंस चाहे दो साल का, दो साल का तो बहुत कुछ होता ही नहीं है, ना के बराबर है, काउंट ही मत करो। दो साल के निकालने के तो पेन भी नहीं उठाना चाहिए, दो साल के लिए तो पेन भी नहीं उठाना है। क्यों? सुन लो क्या निकल जाता है। मान लो जैसे पांच हजार रुपए हैं और मैं ट्वेंटी परसेंट बोल रहा हूं, फाइव थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा? वन थाउजेंड, और वन थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट कितना हो जाएगा? Two hundred. C I S I का डिफरेंस वही आएगा। जो क्यों लो, मैं एक बार फिर ट्री बना रहा हूं, किसी और नंबर के साथ ही बनाता हूं ताकि जितने नए नंबर हम देखेंगे उतना सीख लेंगे। आ, प्रिंसिपल हम ले लेते हैं यार कितना, हम्म, कोई नंबर मैं ऐसा चाह रहा हूं जिसको हम कैलकुलेट कर लें। वन टू एट डबल ज़ीरो और रेट है मेरा ट्वेंटी फाइव परसेंट, टाइम है फोर ईयर। फोर ईयर बना रहा हूं ताकि सभी आ जाएंगे, दो तीन चार उसमें सारे आ जाएंगे। पहले दो का सीखेंगे, दो साल का बनाना है तो देखना हो क्या रहा है। वन टू एट, अरे बाद में कर लेना, मानता हूं तुम्हें सब कुछ आता है, सीख लो, कुछ सिखाने के लिए बता रहा हूं ये चीजें, पता है मुझे आता है तुम्हें। Twenty five percent is one by, तो इस पे कितना लगा वन बाय फोर, तो चार से तीन बारह, चार दो आठ और कितना बत्तीस सौ। और सी आई एस आई का डिफरेंस दो साल का कौन सा रहता है, जो इसके ऊपर लगता है वही, क्योंकि डायरेक्ट लगा वो तो ऊपर चला गया, तो इसका वन बाय फोर करूंगा कितना आ गया आठ सौ। इस पे भी लगा देता हूं, एक सेकेंड लिख देते हैं क्योंकि यूज तो है ही। इस पे कितना आ गया बत्तीस सौ। ये मेरा क्या रहता है, दो साल की बात है, तो सी आई एस आई का डिफरेंस क्या है ये, यस और नो, कि इस नंबर को किसी नंबर से डिवाइड किया है या फिर इस नंबर को डिवाइड किया तो वो मुझे डायरेक्ट क्या देता है, दो साल का सी आई और एस आई का डिफरेंस। तो पेन थोड़ी चलाना है मुझे, बात समझ रहे हो। कितना बोला, बोला बारह हजार चार सौ पे पच्चीस परसेंट के अकॉर्डिंग सी आई एस आई का डिफरेंस निकालो दो साल का, तो बारह हजार आठ सौ पे कितना वन बाई फोर कितना बत्तीस सौ, बत्तीस सौ का वन बाई फोर कितना आठ सौ, बोला टिक किया आगे बढ़े। इतना ही टाइम लगा, पांच सेकंड, ठीक है। तीन साल पे आते हैं, इसके तीन साल की स्टोरी पे आगे बढ़ेंगे तो क्या करना है यार, तीन साल क्या कहेगा, अगले साल इस पे फिर से वन बाई फोर तो कितना आ जाएगा बत्तीस सौ, इन दोनों पे वन बाई फोर कितना आठ सौ और आठ सौ, और इस आठ सौ पे वन बाई फोर कितना हो गया और आपका सी I S I का डिफरेंस तीन साल की बात करें तो इसको छुपा के ये रखा, ठीक है। और चार साल की अगर बात करेंगे तो इसका अगेन वन बाई फोर कितना, बत्तीस सौ। इन तीनों का वन बाई फोर कितना, तीन बार आएगा अब आठ सौ है, आठ सौ, आठ सौ और आठ सौ, और इसका वन बाई फोर कितना आएगा, पचास। ये चार साल का ट्री बन गया। अब यहां से दो तीन चीजें सिखाना चाह रहा हूं मैं तो। हाँ एक कोई कुछ आ, अच्छा हाँ आठ सौ का तीन बार रह गया यार जल्दबाजी में, सॉरी my mistake. ठीक है एक सेकंड, अभी तो आठ सौ का तीन बार आना बाकी है, ये लिया, ठीक है। आठ सौ ये रहा आठ सौ, सॉरी अभी बत्तीस सौ का निकाला है आठ सौ, आठ सौ का तीन बार कितना आएगा दो सौ, और फिर दो सौ का कितना आ जाएगा पचास। ठीक है जी, ये हो गया चार साल का ट्री आपका। ठीक है, अब सुनते जाना, इससे हम दो तीन चीजें सीखेंगे। दो तीन नंबर अभी हम लिखेंगे, उससे हम डायरेक्ट वैल्यू निकालेंगे। सी आई एस आई का डिफरेंस भी इतना सब कुछ किए बिना मिल जाता है हमें, और सी आई भी बड़ी जल्दी मिल जाता है, इतना लंबा चौड़ा नहीं लिखना पड़ता। क्या क्या नंबर, अगर सिर्फ टू ईयर की बात करें तो नंबर याद रखना है आपको टू और वन। ये बाहर तो बॉक्स है समझ लो बस। नंबर क्या याद रखना है, टू और थोड़ा गैप देके वन। बताऊंगा क्यों ऐसे रटा रटाई कहानी नहीं है, लॉजिक के साथ है, मैथमेटिक्स में कुछ रटने वाला होता ही नहीं यार। तीन साल की बात करें तो नंबर याद रखना है आपको three three one. Four year की बात करें तो नंबर आपको याद रखना है फोर सिक्स फोर वन। क्यों है बताऊंगा, लॉजिक है, कोई रटने वाली बात। दो साल की बात, अभी तक मैं किसकी बात कर रहा हूं, सिर्फ इधर भूल जाओ, इधर दो साल की बात की। ये आइटम कितनी बार रिपीट हुआ, ये आइटम कितनी बार, तीन साल पे आ जाओ, तीन साल की बात करेंगे, तीन साल पे आ जाओ, कितनी बार, कितनी बार, कितनी बार, ये मदद करने वाला है अभी हमारी। और आ जाइए चार साल पे, कितनी बार, एक दो तीन, एक दो तीन, कितनी बार, एक दो तीन चार, कितनी बार और कितनी बार। बात समझ आ गई, रटके तो नहीं लिखे हैं, लॉजिक के साथ हैं ये नंबर। अब इनका फायदा क्या उठाना है यार, देखते हैं जाना, सुनना। मुझसे पूछ लेगा सी I S I का डिफरेंस बताओ, ये करो। जो पहली रो रहती है मुझे क्या बताती है, एस आई। उसके अलावा जो बचता है वो क्या बचता है, सी I S I का डिफरेंस। ये जो पहला दो है, सिर्फ दो साल का देखो एक बार आप, ये ये वाला देखो एक बार, अभी यहाँ तक, वहाँ पीछे नजरें भुला दो। ये वाला दो क्या बताएगा कि अगर तुम यहाँ पे जो भी तुम्हारा रेट होगा उसका फर्स्ट जो वन बाई फोर निकालोगे वो इसके नीचे लिखोगे तो वो क्या बताएगा, दिस इंटू टू टाइम इसकी पूरी वैल्यू बता देगा। हाँ या ना? अभी बताऊँगा सवाल के साथ समझोगे। और जो ये बचा हुआ है ये किसके बारे में बताता है, सी आई एस आई का डिफरेंस। पूरा का पूरा तो बताता है सी आई, ये बताता है एस आई, और ये क्या बताता है सी आई माइनस एस आई। पूरा का पूरा बताएगा तुम्हें सी आई, पहले वाला बताएगा एस आई और बाकी बचा हुआ बताएगा C I minus. Same story, पहले वाला बताएगा एस आई, बाकी वाला बताएगा सी आई माइनस। कैसे, अभी सवाल लेते हैं, इस सवाल का नंबर याद कर लो क्या क्या बनता है इसमें। तीन साल के लिए मेरा C I S I, sorry चार साल के लिए, सभी का अलग अलग चेक कर देंगे। कितना हुआ, आठ कितनी बार है, अड़तालीस सौ और आठ सौ कितना, छप्पन सौ पचास। ठीक है जी, कितना बन रहा है, छप्पन सौ। सी आई एस आई का डिफरेंस चार साल का निकालता हूं तो ये, तीन साल का निकालता हूं तो चौबीस सौ और दो छब्बीस सौ। एक साल का तो पता ही है, इसके बारे में तो बात ही नहीं, इसलिए इसके बारे में तो ज्यादा डिस्कस करना ही नहीं होता, यूँ ही है, इसके लिए तो जरूरत नहीं है। तीन और स्पेशली वो भी चार के लिए ज्यादा मदद करता है, क्योंकि चार का थोड़ा सा ट्री में टाइम लग जाता है और फिर कैलकुलेशन कई बार वो लेंदी कर देता है, तो चार साल के लिए बड़ी मददगार चीज है फोर सिक्स फोर वन। अब सुनना सवाल कैसे करना है, सवाल ले लेते हैं। सवाल क्या आएगा तुमसे, क्वेश्चन में नंबर लिखता हूं, लिखना देखना। योर प्रिंसिपल इज रुपी, हाँ नंबर ले लिया, कितना ले यार, कुछ कैलकुलेशन वाला ले लें कोई, हम्म, रेट ऐसा ले लें तो कैलकुलेटिव मैं चाह रहा हूँ कि आप कैलकुलेशन सीख जाएं, बस इतना ही है यार, और कोई मीनिंग नहीं है मेरा। हम्म, नंबर लेते हैं जीरो इतना, ये है भाई, चलिए ठीक है। प्रिंसिपल मेरा इतना है, रेट मैंने आपको दे दिया eleven one by nine percent और टाइम दे दिया आपको चार साल, और पूछ रहे हैं चार साल में सीआई और एसआई का डिफरेंस बताओ। अभी तक दिया तो नहीं है, चार साल में जनरली उसने क्वेश्चन एक दो बार ही पूछा और उसमें पूछा क्या है, चार साल का सीआई बताओ सिर्फ, ठीक है। तो स्टेप क्या रहेंगे, पहले सीख लो यार, जल्दबाजी मत करो, कोई दिक्कत नहीं, सीख रहे हैं हम पहली बार, कोई बुराई नहीं है। ये लिखे, क्या नंबर लिखे आपने, फोर सिक्स फोर वन, सर क्या कर दिया, फोर वन। अगला स्टेप क्या है जी? बोला किस पे निकालना है? इस पे। Four three seven four zero का eleven one by nine, that is one by nine. तो इसका सबसे पहले क्या निकालो? वन बाय नाइन। इसका वन बाय नाइन निकालेंगे कितना? नौ चार छत्तीस और कितना हो गया? सात नौ आठ बहत्तर, पांच नौ छह चौवन और कितना? जीरो। अब अगला वन बाय नाइन इस पे लगेगा, इसका वन बाय नाइन निकालो, इसका वन बाय नाइन कितना हो जाएगा? नौ पांच पैंतालीस, तीन छत्तीस, नौ चार छत्तीस, जीरो। अगला वन बाय नाइन इस पे लगेगा, नौ छह चौवन और साठ, और अगला वन बाय नाइन इस पे, so sixty upon nine will be three से three, twenty upon three, yes और नो? ठीक है। तुमसे अगर मैंने पूरा टोटल सीआई पूछूं तो क्या करना है? This into this, this into this, this into this, this into this, और जो टोटल आई उसको ऐड। अभी के लिए मैंने तुमसे क्या पूछा है? सी आई एस आई का डिफरेंस, इसको भुला दो। किससे मतलब तुम्हें? बाकी तीन से, क्योंकि सी आई एस आई का डिफरेंस तो कौन बताते हैं? बाकी बचे हुए। तो मल्टीप्लाई करो, जीरो, छह चार चौबीस का चार, दो छह पांच तीस और दो बत्तीस, दो सौ चालीस और twenty by three into one, twenty by three add कर दो यार, कितना हो जाएगा? ट्वेंटी बाई थ्री को मैं लिख दूं सिक्स पॉइंट थ्री लिख दूं, sorry six point six, six point six add कर दो, point six and six and four and four eight, two and two four, three four eight six point six, खत्म। डायरेक्ट इससे कर लेंगे आप अपना। बात समझ में आई या नहीं आई? बार बार वो उतना लंबा चौड़ा नहीं बनाना पड़ेगा, ठीक है। सीधा जो आपका प्रिंसिपल है उसका वन बाई नाइन। अब बात समझो ना, हुआ क्या असल में, बिल्कुल परफेक्ट चीज की है, सुनते जाओ, अभी समझ लेंगे एक सेकंड। ये देख लो, विजुअलाइज करो इसका ट्री। ट्री होता तो जो डायरेक्ट इस पे लगता है वो चार ऊपर रहते ना, ये चार बार four eight four eight six zero, ठीक है। फिर क्या रहता, जो फोर एट सिक्स जीरो पे निकलता सबसे पहला पांच सौ चालीस यहां पे सेकेंड ईयर में, फिर दो बार किसमें आता, थर्ड ईयर में पांच सौ चालीस, ठीक है। फिर फोर्थ ईयर में कितना, पहले वाले उन तीनों पे लग के पांच सौ चालीस कितनी बार आ जाता, छह बार आता, बात समझ रहे। फिर फाइव फोर्टी पे जो लगता है कितना, वन बाय नाइन, तो वो कितना सेकेंड ईयर से थर्ड ईयर में पहली बार लगा होगा, पांच सौ चालीस का यहां पे आया होगा कितना, सिक्सटी। फिर तीन पांच सौ चालीस हो गए, एक सेकेंड ईयर का और दो थर्ड ईयर के, वो फोर्थ ईयर में कितने हो जाते, टोटल तीन, तो तीन वहां जाते, तो तीन और एक चार बार ये आया, और आखिरी पे सिर्फ एक बार ये लगता है तो ये आ गया, बात समझ रहे हैं। और सी I S I के डिफरेंस में इसका तो कोई काम होता ही नहीं है, फर्स्ट रो तो हटा देते हैं ना, फर्स्ट रो तो ये कौन डिफाइन करता है फर्स्ट रो, मतलब ये किसके बारे में बात करता है, एस आई के बारे में। बात समझ आ गई? अरे क्लियर है यार सभी को, ठीक है। आज इतना ही करते हैं, उम्मीद, हाँ अरे रिप्लाई देने की बड़ी जल्दी, अभी मैं दो मिनट बात कर लिया तो चलो ठीक है। I hope you enjoy the session यार, मजा आ रहा है, समझ आ रहा है ना, रटना तो नहीं पड़ रहा है ना, सिंपल सा अपना एक ही मुद्दा है लाइफ में, रटना नहीं है यार कुछ भी। हाँ
ये वाले जो कोर्सेज।
और ये सिर्फ हमारे जो अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट वो वो रहेगा सिमिलर रहेगा तो ही ये वाला तो ही।
हाँ तो ही, अरे अलग अलग में तो देते नहीं यार, वो चार साल का वैसे भी कम देता है, उसको पता नहीं, तुमसे लॉजिक जनवाना चाहता है उसको तुमसे। अगर तुम किसी के दिमाग में बोला सर आठ साल का दे दे तो क्या करे यार, तो छोड़ देना भाई, बात समझ रहे हैं, करना थोड़ी है, वो देता नहीं है, कुछ भी नहीं देता, उसको पता है यार, मतलब तीन साल का करवा करवा के थक गया तो बस एक दो बार उसने, एक दो बार सौ सवाल में से एक सवाल भी काउंटर, मतलब परसेंटेज के तौर पे काउंट करे तो वन परसेंट भी चार साल का नहीं दिया है, बात समझ रहे हो? दो हजार सवालों में से दो बार चार साल का पूछा है उसने, क्या है, ठीक है। उसका कभी मन किया एक बार बेवकूफ़ी के तौर पर उसने पांच साल का अभी किसी पेपर में दे दिया, पर लॉजिक नहीं बनता यार कि भाई कहां तक पूछते, कोई एंड थोड़ी है इस चीज का, तो कोई मतलब नहीं है। कभी उसका मन करता ही हूँ एक सवाल की थोड़े तुम्हें मन करे कि थकाने का मन हो तो एक और दे देगा वो ज्यादा ज्यादा, ठीक है, वो थकाने वाली बात है उसका, जो कि zero point zero zero one percent probability है उन चीजों की, ठीक है। चलिए यार ठीक है, रिवाइज करके आना यार नेक्स्ट क्लास में, मजेदार टॉपिक है, मजा आएगा तुम्हें पढ़ के, ठीक है। चलिए सी यू, जय हिंद।